बिस्मिल्लाइर्म नहीं, अफ्लाम लेकूं Harvard Academy की तरफ से आपको खुशामदीद कहता हूँ आज की सेशन का हमारा मकसर कुछ जनरल गाइडलाइन्स हमने प्रोवाइड करनी है स्पेशलिस जो हमारे एस्पिरेंट्स हैंसी ने और अडिटर के इंटर्व्यू की तैयारी के लिए कुछ गाइडलाइन्स इस लिहाज से देनी है जो जनरल है उनमें काफी सारे एस्पिरेंट्स के कामन कोईस्टन है जिनको हमने अड्रेस करना है और यह जनरल जो सेशन होगा यह हमारे तकरीबन 5-6 लेक्टेश होंगे कम्प्लिकेटर जो एरियाज है उन पे तो हम वर्क कर ही रहे हैं जिनमें कई सारी चीज़ें वो आप से डिसकस में करता हूँ तो हावड अकैडमी ओनलाइन इंटर्व्यू की परिपेरेशन आफर कर रही है थ्रू वेबसाइट कुछ लोगों के सवालात हैं जिनको अड्रेस करना यहां पे जरूरी है तो उन में से सबसे पहला क्वेस्टन जो ज़्यादा एस्पिरेंट्स कर रहे होते हैं जब हमारा इंटर्व्यू होगा तो हमें ऐल्टिमेटली किसी फिजिकल अकैडमी में जाना चाहिए और नहीं जाना चाहिए तो आप से मैं एक सिंपल बात कहता हूँ अगर आप उसको pick कर जाते हैं या उसको understand कर जाते हैं तो आपकी काफी सारी प्रेशानी खतम हो जाएगी कि interview सिर्फ practice का नाम नहीं है कि आप जाएं और session करें और इस से आपके interview की तेयारी हो जाएगी जैसा कि मैंने अपने कही सारे students जो हमारे course में हैं मैंने उनको भी गाइड किया दुबारा गाइड करता हूं कि जो हमारे lectures या जो हम guideline मौय कर रहते हैं उनको सिर्फ और सिर्फ आपने बाच नहीं करना सिर्फ और सिर्फ सुन के गिंती नहीं पूरी करने कि हमने थारे lectures देख लिए हैं हर lecture में कुछ न कुछ exercises दी गही हैं कि आपने अपना जो confidence है उसको कैसे बहतर करना है अपने knowledge area को कैसे strong करना है तो जो main difference या differentiating point है वो यह है कि आपने अपनी personality को groom करना है आप अगर इस लफ्ग पे गोर करें तो interview तो आपके अंदर अंदरोनी जांक करेंगे अंदर ते आपको जहांकना चाहता है board जो आपका interview करेगा तो सिर्फ और सिर्फ आपकी dressing आपका बित्रीन जो है वो अपने लोग definitely interview का लाजमी पार्ट है लेकिन सिर्फ और सिर्फ लोग से आपका interview complete नहीं होगा कई सारे लोग होते हैं बड़ी mashallah से well looking personalities होती है लेकिन interview में fail हो जाते हैं क्योंकि आपको ultimately जो आपकी CV बता रही होती है जो आपकी education आपकी personality के बारे में बता रही होती है आपको वो उसी चीज उसी level पे जाचना चाहते हैं आप उसकी in line हैं या नहीं हैं तो इसमें कई सार इरियाद होते हैं जिसको हमने cover करना होता है सबसे पहले तो यह होता है कि हमने understand करना के जो panel है उसका मकसद क्या है और panel की composition क्या है वो आप से search क्या करना चाहते हैं आप किस जगह पे हैं आप अपने आपको कैसे assess कर सकते हैं अपने knowledge कैसे build कर सकते हैं अपने confidence को कैसे build कर सकत और यह सारी कि सारी चीज़ हैं जो tips and tricks हैं हमने cover करने और में जो आपने focus करना है वो आपकी self assessment आपने अपने अपको assess करना है उसके बाद अपने personality को groom करना और जो आपने जिस job के लिए तैयारी कर रहे हैं या जिस course के लिए आपका interview है जिस post के लिए आपका interview है उसके syllabus जो प्री requirements है यानि कि एक accountant जा रहा है तो उसको account का knowledge होना चाहिए एक auditor जा रहा है तो उसको audit का complete knowledge होना चाहिए एक muslimान होने की जब आप interview दे रहे हैं तो muslimान की जो basic क्या characteristics हैं उसके basic क्या features है वो आपको पता होना चाहिए पाकिस्तानी शहर ही हमें तो पाकिस्तान के बारे में complete knowledge होना चाहिए तो एक experience हमेशा प्रेशान होता है कि मैं कौन-कौन से areas को तैयारी करूँ देखने में interview है आपका 5-10 minute का interview होता है लेकिन इसकी importance इस लिहाज से बहुत होती है कि आपको assess करने वाले practically आपको assess कर रहे होते हैं और हर एक जो interview जैसे के आपके समने picture एक शोर ही है तो जो panel होता है committee होती ह हर एक के पास number होते हैं हर एक आपके बारे में points लिखता है और जब आप leave करते हैं अपने कमरे को तो आपके बारे में discussion होते हैं और आपको out of 200 marks award किया जाते हैं कि कितने आपको number मिलने है तो कई सारे लोग जिन्होंने return test में ठीठाक number लिए होते हैं drop हो जाते हैं और किसी न return test में इतने अच्छे number नहीं भी लिए होते हैं तो interview में अच्छा perform करता है और वो excel कर जाता है तो यह था हमारा आज का जो overall guideline महिया करने का मकसद है तो सबसे पहले कुछ points भी मैं साथ में cover करूंगा overall तो हम 100 questions important questions जो के आपने आपको अमने तियार करवाने हैं वो तो basic है जि कुछ ऐसे questions में से होंगे जो आपके knowledge की base पे हैं जो professional areas के हैं तो वो तो आपके जो उस hundred में आपका professional area जो आपने प्रवाइड किया हुआ है उससे आपकी तैयारी हो जाएगी तो लेकिन बात यह है कि आपने जितनी अच्छी त्रीके से उसको लेके चलेंगे उतनी ही आपक कभी भी नहीं जाएं और यह एक ऐसा subject है जिसको आप जितना बहुतर तरीके से करेंगे आपकी personality पर directly impact करेगा और वो शो आपको नहीं होगा कि आपनी कितनी personality को groom किया है आपके अंदर यही रहेगा कि मैं कोशिक तो कर रहा हूँ पता नहीं मैं मन्जिल की तरफ जा रहा या किसी आप academy में या किसी बड़ी academy में जाते हैं हतारों जो है वो खर्च करते हैं और आपकी practice करने से आपकी interview की तेहरी नहीं होगी knowledge बील्ड करेंगे और अपनी capacity जब बील्ड करेंगे तो जब आपका interview होगा तो automatically आपने perform अच्छा करना है जब आपके अंदर साथ में क् अपने दोस्तों से मिलें professional रहें और हफते में एक आधी दफा जब जुम्मा की निमाद पढ़ने जाते हैं तो हार बंदा हार मसल्मान जो है वो घुसल भी करता है और अच्छे कप्रेट भी पहनता है तो जब इस तरीके से आप जाए तो फार्मली दो-तीन दोस्तों से और लोगों से मिलें और आपकी कई सरे फीचर जो हम टाइम टाइम करेंगे वो अपनी personality के अंदर इन करें तो प्रैक्टिस करना सबसे बड़ी बात है फिर इसके लाबा जो hundred questions हम कवर करवा रहे हैं वो बहुत ज़रूरी होंगे और वैसे तो आपको कहीं से भी मिल जाते है लेकिन हमने उसको focus करना है कि आपके जो hundred questions है उनके summarized answer कैसे आपने देने comprehensive एक question कोई भी होगा open ended questions होते हैं अब किसी तरीके से सवाल का जवाब देंगे तो आपको लगेगा अपने ठीक जवाब दिया ऐसा नहीं होता हर सवाल की condition होती है और decorum के हिसाब से उसका जवाब भी limited आपने देना आता है तो वह आपने area को focus करना है असके लाव प्रोफेश trimming करें personality को groom करें इसकी लाव आपके अपने बारे में knowledge होना चाहिए self assessment होनी चाहिए आपकी organization के मुतालिक आपका जितना भी जहां पर रह रहे हैं आपकी अपनी biography जो है autobiography लिखें उस पे summary बनाएं इस पर practice करें तो इन्शालला next session में भी हम मिलते हैं तो यह हम 6 session में हम general जो ह आपके जितनी बाते हैं आपसे बताई जाएं उनको आप अमल की तरफ जहें सिर्फ और सिर्फ सुन के उस पर अमल नहीं होगा जब तब practice नहीं करेंगे इन चीज़ों कोई फैदा में खुदा आफिस